बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। आज की बात एक खुशखबरी से। यूपी सरकार इस बार नवरात्र पूजा के लिए हर जिले को एक एक लाख रुपए देगी। आप देखना, यह खबर सुनते ही वो सारे लड़के लड़कियां संतरे रंग वाले कुर्ते गमछे सब कुछ लपेट कर गरबा करने लगेंगे। यही जो कुछ दिनों पहले कैमरे पर ये ऐसा रोना रो रहे थे।
दो लोग मर गए हैं कल फांसी लगा के। क्या चाहते हैं कि पूरे सब के सब मर जाए? सरकार मान ली है, गलत छपवा दिया जाता है और जबकि गलत हो रहा है आप लोगों के साथ। और जिस पे सुनवाई हुई नहीं है, फैसला उस पे आया। कोई एक पैसे की सुनवाई।
आपको याद है प्रयागराज यूपी में नौकरी मांग रहे युवाओं की किस तरह उनके हॉस्टल में और कमरों में घुस घुस कर पुलिस ने डंडों से पिटाई की थी। लेकिन ये सब तो पुरानी बातें हैं। ताजा खबर तो ये है कि बाबा जी हर जिले को एक एक लाख रुपए देंगे। मतलब ये कि बाबा जी पूजा पाठ के लिए 75 लाख तो खर्च करेंगे ही। वैसे भी आप लोगों ने बाबा जी को मुख्यमंत्री बनाया तो पूजा पाठ के लिए ही बनाया होगा ना। तो 2017 के दीपोत्सव में अयोध्या में एक करोड़ तैंतीस लाख रुपए खर्च करके उन्होंने दिए जलाए थे। इसके बाद तो हर साल दियों की संख्या बढ़ती गई और उस पर खर्च भी। 2022 में तो उन्होंने विश्व रिकॉर्ड बना लिया, मतलब पहले साल एक करोड़ तैंतीस लाख, फिर अगले साल उसका दो गुना खर्च। और इस तरह आप अनुमान लगा सकते हैं कि बाबा जी ने अब तक छह साल में कम से कम 12-15 करोड़ तो उसके दिए तो जला ही लिए होंगे। और आप कहते हो कि उन्होंने युवाओं के लिए कुछ किया ही नहीं। आपने मंदिर के लिए वोट दिया था तो मंदिर भी वो बनवा ही रहे हैं। मंदिर सजाने और दिए जलाने का ये जो पराक्रम है अब बगल वाले शिवराज जी भी करने लगे हैं। हो सकता है कि वो भी कोई विश्व रिकॉर्ड बना ले। तभी तो मध्य प्रदेश की फिजा इतनी बढ़िया हो गई कि युवा अब कपड़े निकालकर सड़कों पर पर्यटन के लिए निकल गए हैं। देखा जाए तो युवाओं को भी अब पूजा पाठ और आध्यात्म की ओर मुड़ जाना चाहिए, क्योंकि वैसे भी अब बिना वेद पुराण पढ़े कोई इंजीनियर तो बन नहीं पाएगा। और एक खबर है कि एआईसीटीई ने देश भर के इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम को बदल दिया है। ये सब करने के बाद उन विद्यार्थियों को सन्यासी बनकर अपने सनातन धर्म की रक्षा की जिम्मेदारी दी जाएगी। पतंजलि ने एक विज्ञापन जारी करके बताया कि हिंदू राष्ट्र बनाने और सनातन की रा, को राष्ट्र धर्म बनाने के लिए 22 से 30 मार्च तक सन्यासियों की भर्ती हो रही है, वो भर्ती कर रहे हैं, जिसमें 12वीं पास या ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट को मौका मिलेगा। और निश्चित ही सन्यासी बनने का जो अवसर है ना, obc के लिए ही है, क्योंकि एससी एसटी तो साधु बन या संन्यासी बन ही नहीं सकता, क्योंकि उसको धार्मिक क्रिया कराने की पुराणों में व्यवस्था ही नहीं है। और सरकारी नौकरियों में तो अब सिर्फ ईडब्ल्यूएस यानी कि 8 लाख सालाना कमाने वाले सवर्ण गरीबों को ही मौका मिलने वाला है। इन दिनों भर्तियों के लिए जारी होने वाले विज्ञापनों पर अगर आप गौर करेंगे तो ये साफ है कि सरकारी भर्ती में अब सिर्फ और सिर्फ सवर्ण और उसमें भी सिर्फ ब्राह्मण ही भर्ती किए जाएंगे। सरकार को उनकी बड़ी चिंता है और इसलिए महाराष्ट्र के सहकारिता मंत्री ने विधानसभा में बोल दिया कि ब्राह्मणों की खराब आर्थिक स्थिति को देखते हुए परशुराम आर्थिक विकास महामंडल बनाने पर विचार किया जा रहा है। बहुत खराब है उनकी स्थिति, आप देख सकते हैं। सही बात है भाई, ब्राह्मणों की आर्थिक स्थिति वाकई बहुत खराब हो गई है। बेचारों को तो नौकरियां मिल ही नहीं रही। सिर्फ यूनिवर्सिटी में पंचानवे प्रतिशत कुलपति या कुलाधिपति तो हैं ही, अब इतने से विभाग प्रमुख बना देने से तो बात नहीं बनेगी ना। रेलवे बोर्ड हो या फिर न्यायपालिका के प्रमुख पदों पर बिठा देने से क्या फर्क पड़ता है। वैसे सचिवालय, प्रशासन, मीडिया, हर जगह 80% होने से कुछ नहीं होता भाई साहब। भाई पूरी 3% ब्राह्मण जनसंख्या को पूरी की पूरी सरकारी और पक्की नौकरी मिलना जरूरी है। हालांकि सरकार ने अमृत नाम से जितने भी परियोजनाएं शुरू की है उसमें ब्राह्मणों को ही प्राथमिकता देने का उन्होंने निर्णय किया है। ये सही भी है, क्योंकि पुराणों की कथा के अनुसार जो अमृत पान का अधिकार है वो सिर्फ देवों को है, और देव यानी कि ब्राह्मण, और वो अधिकार उन्होंने राक्षसों यानी कि बहुजनों को हराकर हासिल किया। तो फिर बाकियों के लिए तो अब एक ही रास्ता बचा है कि वो ब्रह्मचारी सन्यासी बन जाए। और मोदी जी ने तो ये बता ही दिया कि ये तो अमृत काल है। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि अमृत किसको मिलेगा। वैसे देखा जाए तो obc युवाओं के लिए इससे अच्छा मौका हो भी नहीं सकता। सीटें सीमित है भाई, जल्दी करें, आज ही कॉल करें इस नंबर पर।